हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मैं हूं Siddharth Singh एसी। मैंने C A P F A C 2017 में रैंक 3 अचीव की थी एंड मैं मेंटर हूँ मिशन CAPF का। आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ जो है UPSC interview में टर्नआउट का, जो ड्रेस आप पहनकर आपको interview देनी चाहिए, आज हम उसकी बात कर लेंगे। So first of all friends, हम बात कर लेते हैं कि हमें क्या पहनना चाहिए। अगर समर्स में आपका interview है, जैसे CAPF AC 2023 का interview May and June of 2024 में पड़ रहा है, सो अगर आपका interview समर्स में है तो male candidate should wear shirt, tie, belt, formal trouser and shoes. Blazer पहनने की कोई ज़रूरत नहीं है, I recommend कि आप ब्लेज़र मत पहनो। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए साड़ी या फिर suit, kurta and salwar will work fine, plus flat sandals. Winters की अगर बात की जाए तो जो भी आप समर में पहन रहे हो उसके ऊपर you can wear a blazer, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो। सो, ये आपका हो गया जो आप पहन के जा रहे हो ड्रेस। अब एक बहुत कॉमन क्वेश्चन उठता है जो एस्पिरेंट्स मुझसे पूछते हैं कि ब्लेज़र हम क्यों ना पहने समर्स में, everyone wants to wear blazer, ज़्यादा स्मार्ट दिखते हैं। तो देखिए, इसका सिंपल सा ये रीज़न है कि जो भी फोर्सेस का ड्रेस कोड है, जो भी सर्विसेज का ड्रेस कोड है, वो स्पेसिफाइड होता है सीज़न के अकॉर्डिंग, जो कि मैंने आपको पहले बताया हुआ है। सो, अगर आप ब्लेज़र पहन के जाते हो समर के टाइम में तो there is no harm and there is no benefit, इसके लिए कोई अलग से वेटेज तो है नहीं। प्लस क्या है कि दिल्ली में हीट भी रहेगा इस टाइम पर, तो ब्लेज़र पहनने का कोई ज़रूरत नहीं है। अपार्ट फ्रॉम अगर आपको ये फील होता है कि if you wear a blazer you will be more confident in the interview, then you can wear it. Otherwise अपना माइंड इसी से फ्री रखो कि समर के टाइम में ब्लेज़र पहनने का कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मेल एस्पिरेंट्स के, मेल कैंडिडेट्स के टर्नआउट के क्या एलिमेंट्स होते हैं, जो ड्रेसेस आपको पहननी है। तो देखिए, जो आप शर्ट पहन रहे हो it should be plain white shirt, ये बेस्ट होता है। लेकिन आप कोई लाइट कलर वाली शर्ट भी पहन सकते हो, blue, green, pink, anything will work fine. Trousers में आपको डार्क शेड के ट्राउजर्स पहनने चाहिए, it can be navy blue और ब्लैक। बेल्ट और शूज़ की बात की जाए तो देखिए, बेल्ट और शूज़ के कलर सेम होने चाहिए। आप जो बेल्ट या शूज़ पहन रहे हो वो ब्लैक या फिर ब्राउन हो सकते हैं, बट जो शूज़ हैं प्रेफरेबली उनको ऑक्सफोर्ड शूज़ होना चाहिए and they should be well polished. Oxford shoes ऐसे दिखते हैं, ये जो मैंने फोटो लगाया हुआ है, these are your Oxford shoes, and आप कोशिश कीजिए कि ऐसे ही शूज़ पहन के interview में जाइए। टाई की अगर बात की जाए तो डार्क शेड की टाई होनी चाहिए, नेवी ब्लू अच्छी चल जाती है। आप एक प्लेन टाई या पैटर्न टाई भी पहन सकते हो, बट इसको फ्लैशी नहीं होना चाहिए। So do not wear any tie जो भी फ्लैशी रेड कलर का होता है उसको आप अवॉइड कीजिए। सॉक्स की अगर बात की जाए तो navy blue socks will work fine, black socks will also work fine. इसके बाद हम बात कर लेते हैं फीमेल एस्पिरेंट्स के टर्नआउट के एलिमेंट्स की। तो जैसे कि पहले बताया हुआ, sari, suit, kurta and salwar will work fine. ये लाइट कलर या प्लेन ही होना चाहिए, पैटर्न भी हो सकता है, any will work. Western dress भी चल जाती हैं फीमेल एस्पिरेंट्स के लिए, बट इंडियन ड्रेसेस बेटर होती हैं, आप उनको प्रेफर कीजिए। फुटवेयर की बात की जाए तो फ्लैट सैंडल्स बेस्ट होती हैं, हील्स को अवॉइड कीजिएगा। बालों की अगर बात करें तो पोनी टेल या प्लेन बन चल जाता है, चोटी भी चल जाएगी, एनीथिंग will work. इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि ओवरऑल अगर प्रिंसिपल्स बात की जाए, जो आप टर्नआउट की बात करते हैं हम जनरली एक फॉर्मल interview के लिए, तो देखिए कोई भी फ्लैशी या फैंसी चीज़ मत पहनिए। कोई भी ऐसा पैटर्न जो पार्टी वेयर टाइप का है, फ्लैशी है, इसको आप अवॉइड कीजिए। कोई भी ऐसी ड्रेस मत पहनिए जो कि अननेसेसरी अटेंशन अट्रैक्ट करे। सो अवॉइड दीज थिंग्स। इसके बाद आपको एक चीज़ ये याद रखनी चाहिए कि आप कपड़े तो महंगे खरीद सकते हो, but they will not fetch you any additional marks. उसके बाद एक एक्स्ट्रा पेयर ऑफ ड्रेस हमेशा अपने साथ रेडी रखिए फॉर द interview डे, क्योंकि आपको नहीं पता कि जो भी आपका प्राइमरी ड्रेस है उस पर क्या ट्रेजेडी आके गिर सकती है। So always keep a second pair of dress ready with you. कोई भी एसेसरी जैसे बैंड्स, वॉच वगैरह आप इनको अवॉइड कीजिए। कोई भी फिटनेस वॉच वगैरह मत पहनिएगा उस दिन interview के दिन, बिकॉज वैसे भी interview के पहले वो आपकी जो भी एसेसरीज होती हैं वॉच जैसी, वो उसको उतरवा लेते हैं। उसके बाद अगर बेसिक्स की बात की जाए जिनसे आपको स्टिक करना है, तो आपके कपड़े जो भी आप टर्नआउट है, it should be clean, spot free and well ironed. और जो बेस्ट चीज़ आप पहन सकते हो interview के लिए, that is your smile. So friends, thank you for watching. I hope इस वीडियो से आपका हेल्प हुआ होगा। जो भी एस्पिरेंट्स interview के लिए अपीयर होने वाले हैं उनको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। आप यूट्यूब पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे आगे इन्फॉर्मेशन के लिए। टेलीग्राम पर मिशन CAPF 2023 ग्रुप है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको गाइडेंस या मेंटरशिप चाहिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो टेलीग्राम पर, Siddharth Singh CAPF है, आप इसमें मुझे मैसेज कर सकते हो या फिर मेरे यूट्यूब वीडियो पर कमेंट कर सकते हो। So thank you for watching and keep working hard friends. All the best for your interview.